स्वागत है। मैं ए के चौधरी आज आपके लिए लेके आया हूँ अयोध्या राम मंदिर के ऊपर बनी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। इस टॉपिक से कम से कम दो या तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्योंकि ये टॉपिक हाईलाइट हो चुका है। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है? जो अयोध्या में राम मंदिर बनने जा रहा है उसकी ऊंचाई कितनी है? तो कितनी है? एक सौ इकसठ फीट। ऑप्शन बी क्या हो गया? सही होगा। उन्नीस सौ अट्ठासी में अयोध्या राम मंदिर के लिए जो नक्शा बना था उसमें राम मंदिर की ऊंचाई एक सौ इकतालीस फीट की गई थी, जो अब कितनी कर दी गई है? एक सौ इकसठ फीट कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या राम मंदिर के वास्तुकार कौन है? अयोध्या राम मंदिर के वास्तुकार कौन है? इसके वास्तुकार है चंद्रकांत सोमपुरा। यहाँ ऑप्शन ए क्या होगा? सही होगा। अयोध्या राम मंदिर के वास्तुकार चंद्रकांत सोमपुरा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या विवाद का फैसला कितने जजों की बेंच ने सुनाया था? जो अयोध्या पर फैसला आया था वो कितने जजों की बेंच ने सुनाया था? तो कितने जजों की सुनाया था? पांच जजों की बेंच ने सुनाया था। ऑप्शन डी क्या हो गया? सही होगा। अब इसमें जो जज थे उनके बारे में बता देता हूं। इस फैसले में जिन्होंने सुनाया था उसके अध्यक्ष थे रंजन गोगोई। रंजन गोगोई कौन है? Chief justice of India. दूसरे जस्टिस है जस्टिस एस ए बोबड़े, तीसरे जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, चौथे जस्टिस अशोक, अशोक भूषण और पांचवें जस्टिस अब्दुल नजीर। ये थे पांच जस्टिस की बेंच, जिसमें से इसमें अध्यक्षता रंजन गोगोई ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या भूमि विवाद मामले में मस्जिद बनाने के लिए कितनी एकड़ जमीन दी गई है? तो कितनी एकड़ जमीन दी गई है? पांच एकड़। ऑप्शन बी क्या हो गया? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में बाबरी मस्जिद को गिराया गया था? कौन सी मस्जिद को? बाबरी मस्जिद को गिराया गया था। पीवी नरसिंह राव के कार्यकाल में बाबरी मस्जिद को गिराया गया था। ऑप्शन सी क्या हो गया? सही होगा। पीवी नरसिंह राव उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ छियानवे तक क्या थे? प्रधानमंत्री थे। उनका कार्यकाल क्या था? उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक। और बाबरी मस्जिद को कब गिराया गया था? छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। कब गिराया गया था? छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबरी मस्जिद को कब बनाया गया था? तो बाबरी मस्जिद पंद्रह सौ अट्ठाईस में बनी थी। ऑप्शन डी क्या हो गया? सही होगा। बाबरी मस्जिद को किसने बनाया था? बाबर का सेनापति मीर बाकी ने बनाया था। किसने? मीर बाकी। और बाबर को, बाबर कौन से वंश से थे? मुगल वंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या राम मंदिर का निर्माण कौन सी कंपनी करेगी? अयोध्या राम मंदिर का जो निर्माण होने जा रहा है वह कौन सी कंपनी करेगी? L and T. Option A क्या हो गया? सही होगा। अब यहाँ एल एंड टी आया तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Larsen and Toubro. इसकी स्थापना कब हुई थी? सात फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस को। कब हुई थी? सात फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस को। और इसके, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई, महाराष्ट्र में। इसके एमडी एंड सीईओ है एस एन सुब्रमण्यम। कौन है? S N Subrahmanyam. Next question, Shri Ram Janmabhoomi मंदिर का शिलान्यास कब किया गया था? श्री राम जन्मभूमि मंदिर का शिलान्यास कब किया गया था? कब किया गया था? 5 अगस्त 2020 को किया गया था और यह शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या ram mandir में पिलरों की संख्या कितनी रखी गई है? जो मंदिर बनेगा उसमें पिलरों की संख्या 360 रखी गई है। ऑप्शन बी क्या होगा? सही होगा। पिलरों की संख्या कितनी है? 360। और इसमें कितनी मंजिल होंगी? तीन मंजिल। कितनी मंजिल? तीन मंजिल। इसमें दरवाजे कितने होंगे? 24। इस मंदिर में 24 दरवाजे, तीन मंजिल और पिलरों की संख्या 360। और इसमें एक और बात है, गुंबदों की संख्या कितनी होगी? पांच। तो मैं एक बार फिर से बताता हूँ, पिलरों की संख्या 360, 24 दरवाजे, तीन मंजिला होंगे और गुंबदों की संख्या होगी पांच। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या विवाद कितने एकड़ जमीन पर था? जो अयोध्या का विवाद चल रहा था वो कितने एकड़ जमीन पर था? तो कितने एकड़ जमीन पर था? 2.77 एकड़ जमीन पर। ऑप्शन डी क्या हो गया? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या भूमि विवाद पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया था? तो कब सुनाया था? 9 नवंबर 2019 को। ऑप्शन ए क्या हो गया? सही होगा। अयोध्या भूमि पर सुप्रीम कोर्ट ने 9 नवंबर 2019 को अपना अंतिम फैसला सुनाया था और सुप्रीम कोर्ट की 16 अक्टूबर 2019 को सुनवाई पूरी हो गई थी। कब हो गई थी? 16 अक्टूबर 2019 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या विवाद में लगातार कितने दिन सुनवाई चली? तो कितने दिन सुनवाई चली थी? 40 दिन। ऑप्शन सी क्या हो गया? सही होगा। अयोध्या विवाद में लगातार 40 दिन तक सुनवाई चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या विवाद का फैसला किसके पक्ष में आया था? तो किसके पक्ष में आया था? राम जन्मभूमि न्यास के पक्ष में। ऑप्शन ए क्या हो गया? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान पर 4 लाख दिए जलाकर गिनीज बुक में नाम दर्ज किया गया है? तो किस स्थान पर किया गया था? अयोध्या में। ऑप्शन सी क्या हो गया? सही होगा। अयोध्या में 4 लाख दिए जलाकर गिनीज बुक में नाम दर्ज कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या का प्राचीन नाम क्या है? तो अयोध्या का प्राचीन नाम है फैजाबाद। ऑप्शन बी क्या हो गया? सही होगा। और अयोध्या कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश आया तो उत्तर प्रदेश के बारे में बता दूं, capital Lucknow, chief minister Yogi Adityanath और गवर्नर आनंदीबेन पटेल। अब एक मोस्ट इंपोर्टेंट, ram mandir निर्माण करने वाले ट्रस्ट का क्या नाम है? इस ट्रस्ट का क्या नाम है? श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसके अध्यक्ष कौन है?
महंत नृत्य गोपाल दास। कौन है? महंत नृत्य गोपाल दास। और इस, सॉरी, ये महासचिव लिखा गया है, महासचिव। और इस ram mandir निर्माण करने वाले ट्रस्ट के महासचिव हैं चंपत रॉय। इसके कोषाध्यक्ष कौन है? गोविंद गिरी। तो ये अयोध्या के ऊपर मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन थे। इन क्वेश्चनों में से कोई भी बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।